नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट Shriram Finance कंपनी के बारे में, because company ने आज अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया, साथ ही साथ Split एंड dividend का भी अनाउंसमेंट किया। तो चलिए चेक करेंगे रिजल्ट कैसा है, Split का रेशियो क्या है, dividend का रिकॉर्ड डेट एंड dividend का अमाउंट क्या है, इन सभी चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जहां पर आज इसका क्लोजिंग प्राइस है 3100 का चार percent, three point nine two percent का भारी भरकम गिरावट के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। कंपनी ने आज के दिन में देखिए अनाउंस किया है, ये इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिया है। यहाँ बताया जा रहा है कि सबसे पहला चीज dividend, कंपनी ने यहाँ dividend जो अनाउंस किया वो ट्वेंटी टू रुपीज, बाईस रुपए प्रति शेयर का कंपनी ने dividend अनाउंस किया है। एंड इस dividend का रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया सात नवंबर, सेवन्थ नवंबर 2024 इसका रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया है। dividend का पेमेंट कब तक कर दिया जाएगा, तो चौबीस नवंबर, ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक इस dividend का पेमेंट भी कर दिया जाएगा। सो ये अपडेट आ रहा है रिगार्डिंग dividend. अब मूव करते हैं दूसरा अपडेट जो कि है रिलेटेड टू Split. देखिए यहाँ बताया, बताया जा रहा है कि Split का जो रेशियो रहेगा, अभी करंटली जो शेयर आप होल्ड करें उसका फेस वैल्यू 10 है, उस, उसका फेस वैल्यू देखिए 2 में चेंज हो जाएगा, यानी कि एक शेयर जो है वो आपका 5 शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए इस, इस Split का जो रिकॉर्डेड जो रहता है कंपनी इंटीमेट करेगी, in due course of time में बताएगी। इस चीज को लेकर के पोस्टल बैलेट मीटिंग भी यहाँ पर होगा, वहाँ अप्रूवल के लिए फिर से ये जाएगी। सो, अ, अभी इंपॉर्टेंट क्या है, रेशियो कंपनी ने अनाउंस कर दिया है, देख सकते हैं ratio five is to one का है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यानी कि for every one fully paid equity share जिसका फेस वैल्यू करंटली 10 है, उसका फेस वैल्यू देखिए क्या हो जाएगा, टूट करके 2 में चेंज हो जाएगा। Split शेयर्स का फेस वैल्यू रहेगा 2, यानी कि एक शेयर जो रहता है करंटली जो आप होल्ड करें वो 5 शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा, एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। अब इसमें rationale behind the split, company क्यों Split ला रही है उसके पीछे रीजन क्या है, to enhance liquidity of the company's equity shares and to encourage participation of retail investors at a large by making equity shares of the company more affordable. तो पहले भी हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर Split क्यों लाया जा रहा है, एक है लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए एंड दूसरा यहाँ पर अफोर्डेबिलिटी, रिटेल इन्वेस्टर्स को पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए, इनको अफोर्डेबल बनाने के लिए ये Split लाया जा रहा है। यानी कब तक कंप्लीट हो जाएगा पूरा प्रोसेस, Split का प्रोसेस, तो विद इन 3 मंथ्स, 3 महीने का टाइम लगेगा from the date of approval of members of the company. तो यहाँ 3 महीने का टाइम लगने वाला है, तो इस चीज को आपको ध्यान में रख करके कोई भी ट्रेड इनिशिएट करना है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ Split के कारण यहाँ पर अच्छा खासा आपको प्राइस एडजस्टमेंट दिखने को मिलेगा। Because देखिए यहाँ पर होगा क्या कि मान लीजिए आपने एक शेयर खरीदा, एक्स डेट से एक दिन पहले का भाव में मानो 3118 का, एक शेयर को खरीदने में आपको लगा इतना इतना आपको इन्वेस्टमेंट लग गया। कंपनी का कहना है कि एक शेयर हो जाएगा 5 शेयर, तो देखिए हो गए 5 शेयर। अभी देखिए रिकॉर्ड डेट वाले दिन इसका भाव क्या दिखेगा, तो उसको यहाँ पर 5 से न्यू क्वांटिटी से डिवाइड कीजिएगा, तो देखिए इसका भाव निकल कर आ जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी थ्री रुपीज, छह सौ तेईस रुपये करोड़ में निकल कर आ जाएगा। तो जो भी एक्स डेट से पहले का इसका क्लोजिंग प्राइस है उसको आप न्यू, न्यू क्वांटिटी से डिवाइड करके आप निकाल सकते हैं। अभी देखिए इस दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो इन्वेस्टमेंट का वैल्यू क्या निकल कर आ रहा है, 3118 निकल कर आ रहा है। तो Split में हुआ क्या, क्वांटिटी ऑफ शेयर्स आपको डीमैट अकाउंट में बढ़ गया, एक हो गया 5, भाव उसी रेशियो में गिर जाएगा एंड इन्वेस्टमेंट वैल्यू आपका सेम रहेगा। तो पूरा मैंने आपको बता दिया अबाउट Split. अब आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं अबाउट द क्वार्टरली रिजल्ट। तो ये देखिए कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आपके सामने में है।
ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। तो सबसे पहला वो है टोटल इनकम को चेक करेंगे तो अभी आ रहा है टेन थाउजेंड नाइन्टी सिक्स का, देख सकते हैं। लास्ट ईयर था एट थाउजेंड फाइव सिक्सटी फोर, तो साल दर साल में लगभग अट्ठारह परसेंट, एटीन परसेंट का यहाँ पर उछाल देखने को मिला, देख सकते हैं। एट थाउजेंड फाइव सिक्सटी फोर से बढ़कर के टेन थाउजेंड नाइन्टी सिक्स हो गया एंड क्वार्टरली बेसिस nine thousand five ninety seven से बढ़कर के टेन थाउजेंड नाइन्टी सिक्स हो गया। यहाँ भी लगभग पाँच परसेंट का उछाल देखने को मिला कंपनी के टोटल इनकम में। तो ये पॉजिटिव हो गया, इनकम बढ़कर आ रहा है। अब इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, तो देख सकते हैं यहाँ पर जो एक्सपेंस बताया जा रहा है टोटल एक्सपेंस 7345 का भी है, लास्ट ईयर था 6212, तो देख सकते हैं एक्सपेंस भी अच्छा खासा बढ़ा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में 6930 से एक्सपेंस बढ़कर के 7345 हो गया, तो यहाँ भी एक्सपेंस बढ़कर आ रहा है ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में। इनकम और एक्सपेंस को माइनस कर दीजिए तो आपका आ जाएगा ऑपरेशनल प्रॉफिट, जो कि 2751 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 2352, तो साल दर साल में बढ़कर आ रहा है कंपनी का operational profit. And quarterly basis में 2666 से बढ़कर के 2751 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ऑपरेशनल प्रॉफिट में उछाल देखने को मिल रहा है ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में। अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का हम लोग चेक करते हैं नेट प्रॉफिट क्या है। तो देखिए नेट प्रॉफिट यानी टैक्स माइनस करने के बाद 2153 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 1793, 791, तो साल दर साल में लगभग 20% का यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं। एंड क्वार्टरली बेसिस में 2030 से बढ़कर के 2153, यहाँ भी 6% का उछाल देखने को मिल रहा है कंपनी के नेट प्रॉफिट में। तो रिजल्ट अभी तक तो शानदार यहाँ देखने को मिल रहा है। ईपीएस को चेक करेंगे, देखिए ईपीएस 55.18 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 46.74, तो साल दर साल में ईपीएस बढ़कर आ रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में देखिए 52.73 से ईपीएस बढ़कर के 55.18 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो रिजल्ट जो रहता है शानदार यहाँ पर देखने को मिल रहा है Shriram Finance का। सो ये था complete update regarding Shriram Finance quarterly result, dividend update and split. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.